सुमवार को प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने सन बोस की 125 वी जयनती पर एक कारेक्रम को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए संबोधित किया उन्होंने कहा कि हमारे विज्ञानिक हमेशा से ही विज्ञान और तकनीक के माध्यम से जीवन को आसान बनाने में जुटे हुए है और जो भी आम आदमी आज के दोर में अपने जीवन को आसान बनाने के लिए तकनीक से जुड़ा है वो न्यू इंडिया का हिस्सा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रोफेसर एसन बोस की 125 वी जैंती पर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए कारिकरम को संबोधित की इस दोरां प्रधानमंत्री मोदी ने बताया कि चाहें वो खेल का छेत्रो हो साहित का या फिर आजादी की लड़ाई का बंगाल इन सबी कामों में सबसे आगे रहा है इस मौके प्रधानमंत्री ने युवाओं के बीच विज्ञान को लोगप्रिये बनाने की जरूरत पर जोर दिया इसके लिए मोदी ने विज्ञान से जुड़े समवात को बड़ी मात्रा में प्रोसाहित करने के लिए कहा प्रधानमंत्री मोदी ने बोस को भारती भाशाओ में विज्ञान की शिक्षा देने वाले महान शक्स के तोल पर बताया और इसके लिए उन्होंने प्रो Sahib सतिंद्रनाद बोस की उस पत्रिका का जिक्र किया जिसकी शुरुआत उन्होंने की थी प्रधान मंत्री ने वेग्यानिकों से अपने ग्यान का इस्तमाल लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी को बहतर बनाने में करने के लिए का है उन्होंने वेग्यान की उप्योगता उसके खोच की लोगों के जीवन पर पढ़ने वाले प्रभाव की मोदी ने देश और समाज की मौजूदा सामाजिक आर्थिक चुनोतियों का जिक्र किया और वेग्यानिकों से इस दिशा में काम करने के लिए का है इसके लिए मोदी ने प्रोफेसर एसन बोस के जीवन का उल्लेख किया प्रधान मंत्री ने बोसान कर्ण की खोच का जिक्र करते हुए प्रोफेसर एसन गोस के अलबर्ट आइंस्टेन के साथ काम करते समय बोसान कर्ण की खोच की बात का जिक्र किया मोधीने युवाओं से विज्ञान में रूची बढ़ाने और विज्ञानिकों को लोगों की जरूरत के मताबिक फोच करने के लिए कहा है पर प्रधानमंत्री के इस आवान का लोगों पर कितना असर पड़ेगा ये सरकार की नीतियों पर निर्भर करेगा